दोस्तों आज के इस क्लास में आप सब लोग का स्वागत है। आज के क्लास में हम बात करेंगे अपना जो पदखंड है उसके चैप्टर नंबर टू के बारे में, जो कि है सूरदास के पद, है ना। इस चैप्टर के सारांश को, समरी को हम लोग बहुत अच्छे से जानेंगे। जैसे कि आपके बोर्ड परीक्षा में कुछ इस प्रकार से कोई भी प्रश्न रह सकती है। प्रश्न कैसे रहेगी, जैसे ये प्रश्न रह सकती है सूरदास के पद का सारांश लिखे, या फिर सवाल ऐसे नहीं रह के ऐसे रह सकती है सूरदास द्वारा रचित पद पाठ का सारांश लिखे। नहीं हो सकता है तो ऐसे भी रह सकता है सूरदास के पद का केंद्रीय भाव बताएं, ये भी बार बार पूछा गया है, ऐसे भी रह सकता है सूरदास के पद का भावार्थ लिखे। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से ये चार प्रश्न है, कुछ इसी प्रकार से सवाल रह सकते हैं। तो मतलब मोटा मोटी हम बात करें तो हम लोग को ये जानना है कि ये जो चैप्टर है, ठीक है, सूरदास जी के पद जो लिखे हैं, इसके हम लोग को अच्छे से सारांश को जानना है, समरी को जानना है, ताकि बोर्ड परीक्षा में कैसे भी घुमा फिरा के प्रश्न पूछे ना तो हम लोग बहुत अच्छे से लिखे और हमें पूरा में पूरा मार्क्स मिल पाए, है ना। तो चलो जानते हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग थोड़ा सा सूरदास जी के बारे में जानते हैं कि सूरदास जी का जन्म कब हुआ है, निधन कब हुआ है। चूंकि उससे ऑब्जेक्टिव का टाइप क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो वो भी हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग सारांश की तरफ चलेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जानते हैं यहाँ पे सूरदास जी हैं, ये अपने सूरदास जी हैं, इनका जन्म कब होता है। ठीक है, यही जो है अपने सूरदास के पद जो देख रहे हैं, ये पद जो है, ये पद ये सूरदास जी के द्वारा लिखा गया है। इसके रचनाकार कौन है? सूरदास जी खुद। और इनका जन्म होता है चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में, और ये अनुमानित तिथि है। ठीक है, ये अनुमानित तिथि है, क्योंकि मतलब थोड़ा सा डाउट है ऐसा कि चौदह सौ अठहत्तर में ही हुआ था या नहीं हुआ था, ये हमें नहीं डाउट है, ये जो है सबको डाउट है। ठीक है, आपके बुक में भी अनुमानित तिथि ही दिया हुआ है, क्योंकि आप खुद सोचो ना कि चौदह सौ अठहत्तर की बात है भाई, बहुत पहले की, तो उस समय अनुमानित ही दिया गया। उसके बाद निधन यहाँ पे है पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में, अनुमानित ही है, पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में इनका निधन हुआ था। ठीक है, निवास स्थान इनका बताया गया है दिल्ली के निकट सीही नामक गांव था, वहां पे ये रहते थे, तो यहाँ पे निवास स्थान ये हो गया। ठीक है, तो मतलब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा एक आइडिया ले लिए सूरदास जी के बारे में कि ये कब इनका जन्म हुआ था, कब इनका निधन हुआ था, और ये दिल्ली के निकट सीही नामक एक गांव था, वहां पे रहा करते थे। ठीक है, ये हो गया। अब अगर आपके बोर्ड परीक्षा में कुछ इस प्रकार से अगर प्रश्न पूछ दे तो आपको कैसे लिखना होगा। सबसे पहले देखो, आपका ये जो पद है ना, सूरदास के पद जो है, इसको दो भाग में बांटा गया है। जैसे कि आपके पास अगर टेक्स्ट बुक है उसमें आप देखेंगे तो पद का यहाँ पे पहला भाग है, पद का ये जो है, पद का ये जो है अपने पास, ये अपने पास पहला भाग है, और पद का जो दूसरा भाग है वो यहाँ है। ठीक है, ये दो भाग में बेसिकली बांटा गया है इस पद को। तो हम लोग को सारांश भी लिखना होगा, दो भाग में, एक भाग और दो भाग करके लिखना होगा। जी हाँ बिल्कुल, सारांश अगर बोलेगा ना लिखने, सूरदास के पद का सारांश लिखे, तो आपको पहला भाग और दूसरा भाग ऐसे करके ही लिखना होगा। जैसे कि चलो आगे हम बताते हैं कैसे लिखना है। तो ऐसे स्टार्ट करना है। जैसे यहाँ पे हम लोग क्या लिखे हैं, एक लिखे हैं, है ना। तो एक में यहाँ पे पहला भाग जो था उसके यहाँ तक सारा हो गया, ठीक है। अब मान लेते हैं दूसरा भाग स्टार्ट होता है, तो हम लोग के बोर्ड परीक्षा में भी ऐसे ही लिखना है आपको। बोर्ड परीक्षा में फिर दूसरा भाग ऐसे लिखना है और दूसरा भाग पूरे अच्छे से एक्सप्लेन करते चलना है, ठीक है। तो इस कुछ इस प्रकार से आपको अपने बोर्ड परीक्षा में लिखना होगा सारांश। अब आइए लिखेंगे अब आखिर क्या, ठीक है, आखिर हम लोग लिखेंगे क्या, वो सवाल आती है। मतलब हम लोग के पास अगर ये सवाल पूछ दिया जाए तो हम लोग कैसे लिखेंगे। आ जाओ, बहुत ही आसान भाषा में, अपना भाषा में सारा चीज़ यहाँ पे लिख के लाए हैं ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आए और आप याद रख सको कि भाई एग्जाम में हम जाएंगे तो इसको लिख पाएंगे या नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। तो एकदम मन शांत करके प्रॉपरली बैठ जाओ और इसको अच्छे से करो। साथ ही साथ पसंद आएगा तो आप लोग जानते हैं क्या करना है, लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। चलो तो हम लोग यहाँ पे देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करना है, माता यशोदा ब्रजराज कुंवर को जगा रही है, कमल के फूल खिल गए हैं, यह संकेत है कि सवेरा आ गया है, भौरे भी लताओं पर आ गए हैं, मुर्गा बांग दे रहा है, पक्षी कोलाहल कर रहे हैं, गाय भी गौशाला में बछड़े हेतु रंभा रही है। मतलब जो गाय होती है वो चिल्लाती है तो रंभाना उसको कहते हैं, रंभा रही है। चंद्रमा का प्रकाश मलिन हो रहा है, रवि का प्रकाश बढ़ रहा है, मतलब सूर्य का प्रकाश जो है वो बढ़ रहा है, सूर्य रवि, ठीक है। अब चारों ओर गीत गाए जा रहे हैं, अतः हे कृष्ण हे श्याम अब जागिए, सवेरा हो गया है, है ना। कितना आसान शब्द में है जिसको आप आराम से याद रख सकते हैं। एक भी शब्द इसमें आपको टफ लग रहा है नहीं ना, हम सेलेक्ट करके ये इसीलिए दिए हैं कि आपको कोई भी चीज़ टफ नहीं लगे। देखो कैसे लिखना है, माता यशोदा ब्रजराज कुमार यानी कृष्ण जी को, माता यशोदा जो है ब्रजराज कुमार यानी कृष्ण जी को जगा रही है। आ, कम आ, ऐसे बोल रहे हैं, कमल के फूल खिल गए हैं, यह संकेत है कि सवेरा आ गया है, भौरे भी लताओं पर आ, आ गए हैं, मुर्गा बांग दे रहा है, पक्षी कोलाहल कर रहे हैं, ठीक है, गाय भी गौशाला में बछड़े हेतु रंभा रही है, दूध पिलाने के लिए, बछड़े को दूध पिलाने के लिए गाय रंभा रही है। चंद्रमा का प्रकाश मलिन हो गया है, चंद्रमा अब धीरे धीरे जाते जा रहा है, है ना। और जो रवि है, जो सूरज है, जो सूर्य है, उसका प्रकाश अब बढ़ते जा रहा है। अब चारों ओर गीत गाए जा रहे हैं, अतः हे कृष्ण हे श्याम अब जागिए, सवेरा हो गया है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आप पहला भाग जो था उसका यहाँ पे एक दे के आप लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा भाग जो था, ठीक है, चलो अब दूसरा भाग पे चलते हैं और इस पे कैसे लिखोगे आ जाओ अच्छे से देखते हैं इसको। अब चलो अच्छे से देखो, यहाँ पे क्या है, बालकृष्ण नंद को गोद में बैठा बैठे खा रहे हैं, ठीक है। बालकृष्ण नंद की गोद में बै, गोद में बैठ खा रहे हैं, मतलब यहाँ पे जो कृष्ण जी हैं वो नंद बाबा के गोद में बैठ के खा रहे हैं, ठीक है।
थोड़ा सा ही खाते हैं, थोड़ा सा ही खाते हैं, कुछ धरती पर गिरा देते हैं। मतलब जो कृष्ण जी खुद से खा रहे हैं तो थोड़ा सा ही खाते हैं और कुछ नीचे गिरा देते हैं, ठीक है। बच्चे हैं, बाल कृष्ण का चर्चा है। उनके भोजन करने का ढंग को माँ यशोदा अत्यंत प्रसन्नता के भाव से देख रही है। वो जो कृष्ण जी बाल कृष्ण है ना, वो जिस तरीके से भोजन कर रही है, वैसे में क्या है ना कि यशोदा माँ जो है ना बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो रही है उसको देख के, उस पल को देख के, वो उस खाने के तरीके को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो रही है। उनके सामने विभिन्न प्रकार के व्यंजन है, मतलब बालकृष्ण के सामने बहुत प्रकार के खाने का सामान रखा गया है, जैसे बरी है, बड़ा है, बेसन है, अनेक प्रकार के <laughs> पकवान है, बहुत विभिन्न प्रकार के उनके पास पकवान रखा गया है। वे अपने हाथ से ही खा रहे हैं, मतलब बालकृष्ण अपने हाथ से ही खा रहे हैं। अतः कुछ धरती पर गिराते जाते हैं, मतलब कुछ कुछ खाते हैं, कुछ गिराते हैं, है ना। बचपन में बच्चे जैसे खाते हैं, आप लोग भी वैसे ही खाए होंगे, वैसे ही बालकृष्ण भी खा रहे हैं, है ना। चलो आगे कैसे लिखोगे। पहले उनकी रुचि दही के दोने पर है। दोने का मतलब क्या होता है, जो दही जिसमें पौरा जाता है ना, उस वो मिट्टी का पात्र होता है, मिट्टी का बर्तन होता है, उसको दोने कहते हैं, दौनी कहते हैं, है ना। तो पहले उनकी रुचि दही के दोने पर है, दही को देख रहे हैं, है ना। मिश्री, दही, माखन मिलाकर अपने मुख में डालते हैं, उस समय उनकी शोभा बड़ी धन्य होती है, ठीक है। जब वो मिश्री, दही और माखन को मिलाकर अपने मुख में डालते हैं ना, तो उस समय जो शोभा रहती है बहुत ही धन्य हो, मतलब धन्य होती है, बहुत आ, देखने में इतना आनंद आता है। ये यहाँ पे वर्णन कर रहे हैं। वे स्वयं खाते हैं, नंद बाबा के मुख में भी डालते हैं। आ, यह सौंदर्य अवर्णनीय है, वह जो पल है, वह जो क्षण है, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता है, ऐसा सूरदास जी कहते हैं। वास्तव में नंद बाबा और यशोदा माँ को जो प्रसन्नता हो रही है ना, जो प्रसन्नता हो रही है, वो जो खुशी का पल है, ठीक है, वह तीनों लोक में दुर्लभ है, वो कहीं और नहीं मिल सकता है। जो वो दृश्य देख रहे हैं, जो वो प्रसन्न हो रहे हैं जिस चीज़ को देख के, वो तीनों लोक में कहीं भी नहीं मिल सकता है, हर जगह दुर्लभ है वो, ठीक है। भोजन कर जब बालकृष्ण उठते हैं, जब भोजन कर बालकृष्ण जी उठते हैं, तब सूरदास जी की लालसा जूठन पाने की है। तब जाके जब भोजन कर कृष्ण जी उठते हैं, तब सूरदास जी की ये लालसा थी कि वो जो जूठन है, जो जो जूठन है वो हमें मिल जाए, मैं इतना में ही धन्य हो जाऊंगा, है ना। तो ऐसा लालसा सूरदास जी रखे हुए थे। तो कुछ इस प्रकार से आपको लिखना रहेगा। अब चलिए हम अपने शब्दों में, अपने भाषा में हम आपको बताने की कोशिश करते हैं कि आपको कैसे लिखना है, ठीक है।
देखो सिंपल सी बात है, आपको ये पता है जब आपको सारांश लिखने को बोला जाएगा, ठीक है, तो आपको इतना पता है कि इस जो अपने पास पद है ना, मतलब जो सूरदास जी का पद है, ये दो भाग में बांटा गया है। तो हम लोग को सारांश को दो भाग में ही लिखना है। पहला भाग जो है इसका जो अर्थ निकल के आता है इसको हम लोग को सारांशित रूप में लिखना है, फिर दूसरे भाग को दूसरा जो अर्थ आता है उसको हम लोग को सारांशित भाग में लिखना है, ठीक है। तो पहला भाग का यहाँ पे हम लोग पहले लिखते हैं ऐसे कि माता यशोदा जो है मतलब जो कृष्ण जी हैं उनको जगा रही हैं। वो कहते हैं कि उठो कृष्ण, उठो कृष्ण, अब जो है फूल खिल गए हैं, ठीक है, फूल खिल गए हैं, भौरे फूलों पर आ चुके हैं, है ना, कमल के फूल खिल गए हैं, भौरे जो है वो फूल पे आ चुके हैं। अब जो है आ, मतलब आ, मुर्गे जो है वो बांग दे रहे हैं, है ना, मुर्गे अब बांग दे रहे हैं, पक्षियाँ कोलाहल कर रही है, गाय रंभा रही है अपने बछड़े को दूध पिलाने के लिए। और इस इस प्रकार से ना मतलब यशोदा माँ जो है अपने बाल कृष्ण जो है उनको जगा रही है कि सवेरा हो गया बाबू, उठ जाओ, है ना। तो कुछ इस प्रकार से आपका पहला भाग होता है, उसका मीनिंग आता है और उसको हम लोग सारांशित रूप में ऐसे लिखते हैं, ठीक है, ऐसे लिखते हैं कि ऐसे बोलते हैं कि चंद्रमा का प्रकाश अब मलिन होता जा रहा है, चंद्रमा अब ऐसा लग रहा है कि वो जा रहा है, ठीक है, और सूर्य का प्रकाश जो है वो बहुत ज़्यादा तीव्र होते जा रहा है, जैसे सूरज आया है तो उसकी गर्मी अब महसूस होने लगी है, है ना। चलो ये हो गया। दूसरा भाग में कैसे लिखेंगे, यहाँ पर जो पहला भाग में क्या था कि बाल कृष्ण जी को उठाया जा रहा था, वो सोए हुए थे, सवेरा हो गया है, उसको उठाया जा रहा था, है ना। और दूसरे भाग में क्या है, इसमें है कि बाल कृष्ण जी जो है ना नंद बाबा की गोद में बैठ के वो खा रहे हैं, है ना, वो खुद से खा रहे हैं। तो वही चीज़ का यहाँ पे वर्णन करते हुए आपको अच्छे से लिखना है उसको सारांशित रूप में कि जैसे कि बाल कृष्ण जो है नंद बाबा की गोद में बैठ के खा रहे हैं, कुछ खाते हैं, कुछ ज़मीन पे गिराते हैं। उनको जो है ना मतलब जब बाल कृष्ण जी जब बचपन में थे, जब छोटे थे कृष्ण जी, तब वो जैसे नंद बाबा के गोद में बैठ के खाते थे ना, तो कुछ खाते थे, कुछ धरती पे गिरा देते थे। और मतलब उनके जो भोजन करने का ढंग था ना, उसको उसको यशोदा माँ जो है ना उसको देख देख के बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो रही थी। आ, मतलब उनके पास जो है ना, उनके सामने कृष्ण जी के सामने बहुत सारा व्यंजन रखा हुआ था खाने का, अलग अलग प्रकार के विभिन्न प्रकार के उनके पास व्यंजन था। जैसे उनके पास क्या था, जैसे उनके पास जो है बरी था, बड़ा था, बेसन के और सारे सामान बहुत अनेकों प्रकार के बने हुए थे। और सबको वो आ, जो है थोड़ा सा खाते थे, थोड़ा सा नीचे गिराते थे। ऐसे उनके आगे जो है दही का भी दौना रखा हुआ था, है ना, दौनी रखा हुआ था, दौना बोलो दौनी बोलो, है ना, यानी मिट्टी का पात्र होता है जो दही जिसमें जमाया जाता है, उस, उस वो रखा हुआ था। बहुत ज़्यादा रुचि था। जब दही और चीनी और माखन, दही मिश्री और माखन, ये जब तीनों मिला के अपने मुख में डालते हैं ना, तो मानो वो उस दृश्य की मतलब क्या ही कहना। तो मतलब इन लोग को जो यशोदा माँ और जो अपने पास नंद बाबा है, ये जो सुख, ये जो समय, जो दृश्य को वो देख रहे हैं ना, ये दृश्य वो प्रसन्नता वो तीनों लोकों में कहीं नहीं मिल सकती है, ऐसा वो वहाँ पे वो दृश्य थी। और इसी को सूरदास जी इतना अच्छे से वर्णन किए हैं ना, आप सोच सकते हो कितना प्यार से लिखा गया है कि आप उस चीज़ को फील कर पा रहे हो शब्दों के माध्यम से, है ना। तो वही चीज़ आपको अच्छे से लिखना है। और यहाँ पे और जब बाल कृष्ण जी खाना खा के उठते हैं ना, जब भोजन से उठते हैं, तो सूरदास जी ऐसा लालसा बनाए रखे थे कि वो जो जूठन है, जो जूठा है ना, वो हमें मिल जाए, मैं उसी से धन्य हो जाऊंगा, है ना। तो सूरदास जी कुछ इस प्रकार से पूरे पद को लिखे हैं, दो भाग में बांटा गया था। और इसको इसी तरीके से अगर आप अपने बोर्ड परीक्षा में लिखते हैं ना, आप यकीन मानो आपके बोर्ड परीक्षा में पूरा में पूरा मार्क्स मिलेगा, एक मार्क्स भी नहीं कटेगा, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से लिखना है। आपको कैसा लगा ये वीडियो, पूरा समझ में आया, आसान था, आप हमें ये हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताइए। अभी जाइए और नीचे कमेंट करके हमें बताइए कैसा आपको क्लास लगा, ठीक है। तो कमेंट आप ज़रूर करना, हमें इंतजार रहेगा आपका कमेंट का। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि अंतिम कम समय में भी अपने बोर्ड परीक्षा की अच्छे से तैयारी कर सके, इसलिए आप लोग शेयर जाके जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी जितने भी चैप्टर्स हैं सबके सारांश अपलोड हो चुके हैं, आप अच्छे से सारे सारांश सारे समरी को करते चलिए और अपने बोर्ड परीक्षा में अच्छा मार्क्स लाइए, ठीक है। तो चलो आज के इस क्लास में बस इतना ही पे हम लोग रुकते हैं। हम लोग फिर मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।